अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो हमने बना करके अपलोड किया था मनी कंट्रोल के ऊपर कि किस तरह से हम लोग मनी कंट्रोल की वेबसाइट से स्टॉक्स को सिलेक्ट करेंगे, जहां से ट्रेंड भी हमारे निर्धारित होते हैं, बाइंग करनी है या सेलिंग करनी है ये भी पता चल जाएगा आपको स्टॉक सिलेक्शन में। आज की वीडियो में हमने ये चीज़ बताई है। पहले जब हमने वीडियो अपलोड किया था तो एक क्वेश्चन ज़्यादातर लोगों का आया था कि इस स्टॉक को सर्च कब करना है, इसको स्कैन कब करना है, तो आगे की वीडियो में हमने वो भी चीज़ बताई, वो आपको मिल जाएगी। एक चीज़ जो आज की वीडियो में हमने नहीं बताई थी वो हम अभी रिकॉर्ड करें मार्केट क्लोज हो जाने के बाद। इसके बाद जो वीडियो है वो रनिंग है, वो लाइव मार्केट का, वो आपको दिख जाएगा। तो मनी कंट्रोल पर जा कर के एक एक सेटिंग्स जो कि हम ऑलरेडी वीडियो में बता चुके हैं वो हमने नहीं बताई थी, तो उसको एक बार फिर से बता रहे, जिन्हें मालूम है वो रिवाइज हो जाएगा और जिन्हें नहीं मालूम है उन्हें पता चल जाएगा। जैसे कि सिंपली हम लोग गूगल पर चले जाएंगे, यहाँ से गूगल पर चले जाते हैं। गूगल पर आपको सिंपली मनी कंट्रोल पर आ जाना है एंड मनी कंट्रोल पर वेबसाइट पर देखिए मार्केट और होम, होम पर आइएगा, यहाँ पर ऑल स्टेट्स लिखा हुआ है ना, ऑल स्टेट्स पर क्लिक करो। अब ऑल स्टेट्स से आपको नीचे की तरफ आ जाना है एंड यहाँ पर आपको दिख जाएगा high highest open interest, lowest open interest, increase in open interest, decrease in open interest, ये सब कुछ है। आज का जो स्टॉक सिलेक्शन था हमने increase in open interest and increase in price, इस कॉलम पर जब आप क्लिक करोगे इसमें होता क्या है कि ओपन इंटरेस्ट भी इंक्रीज़ हो रहा है और प्राइस भी इंक्रीज़ हो रहे होते हैं। तो ऐसे यहाँ से इस कैटेगरी से जो भी स्टॉक हम निकालते हैं उसको हम लोग बाइंग करते हैं। एंड यहाँ पर आकर के एक बार आप क्या करोगे ना, ये जितने परसेंटेज वाइज हैं आप स्क्रीन इंक्रीज परसेंटेज पर क्लिक करोगे तो जो कम है वो सबसे ऊपर आ जाएंगे या फिर जो सबसे ज़्यादा है वो ऊपर आ जाएंगे। आज आप देखोगे कि आपको यहाँ पर एक स्टॉक मिलेगा हिंद कॉपर का। अभी आपको ये थर्ड पोजीशन पर दिख रहा था, मॉर्निंग में जब हमने सेलेक्ट किया था तो ये सेकंड पोजीशन पर था। इसके बीच में ही जब वीडियो हम रिकॉर्ड करें वहाँ पर एक बार फिर से हमने बताया था, जब हम बता रहे हैं कि उसको सिलेक्ट कैसे करना है, स्कैन करने का टाइम क्या होगा, तब ये चौथी या पांचवी पोजीशन पर पड़ा होगा। अभी जो चीज़ हम बता रहे हैं कि इस वेबसाइट पर कैसे आप लोग इस कॉलम तक पहुँचोगे, बाकी स्कैन करने का टाइम क्या है, कैसे हम स्कैन करेंगे, ये आगे आपको पता चल जाएगा। सो ये स्टॉक सेलेक्ट करने का तरीका है। इस तरह से क्या होगा ना कि ओपन इंटरेस्ट के थ्रू हम लोग ये पता लगा सकते हैं कि हमें पर्टिकुलर किसी स्टॉक में बाइंग करनी है या सेलिंग करनी है। एक ये हो गया। एंड सेकंड आप देखोगे इसी में इंक्रीज इन ओपन इंटरेस्ट हो गया, थोड़ा सा पीछे चले जाएंगे, decrease, increase in open interest and decrease in price, increase in open interest और इंक्रीज इन प्राइस, ये दो कॉलम्स होते हैं जिनका हम लोग। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का video. Hello traders and welcome to the studio members. Hind copper को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। इसके अंदर हमने जो अपनी पोजीशन ली है 925 की कैंडल के एग्जैक्ट बाहर हाई पर आप बोल सकते हो 107.35 पर अपनी एंट्री है। स्टॉप लॉस जो हमने लगाया है, जस्ट जो स्विंग लगा था मॉर्निंग का इस रेड वाली कैंडल के थ्रू 106.85, करीब 50 या 55 पैसे के आसपास का हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ है।
सो डेली टाइम फ्रेम पर देखिए जो एक रेजिस्टेंस था, हालांकि ये स्टॉक पूरी तरह से अभी जो हमें दिख रहा है एक बुलिश मूव में दिख रहा है। बुलिश मूव का मतलब कि स्विंग्स को अप साइड की तरफ ही ब्रेक करा है। कितनी ही कैंडल्स थी उनके हाइस को इसने अप साइड की तरफ ब्रेक किया, जैसे ये वाले स्विंग हो गए, है ना। और यहाँ पर आप देखोगे कि वॉल्यूम्स मेजोरिटी में जो हमें दिख रही थी, सबसे ज़्यादा हमें दिख रहा था यहाँ नेगेटिव वॉल्यूम्स ज़्यादा आ रहे हैं इस जगह पर, लेकिन जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन था उसके अंदर वॉल्यूम्स के अच्छे खासे ब्रेकआउट हुए। सिर्फ ये वाली ही रेंज ब्रेक नहीं हुई है, मार्केट ने अपनी प्रीवियस रेंज को भी अप साइड की तरफ ब्रेक किया है यहाँ से। एंड यहाँ पर प्राइस वाइज अगर हम देखते हैं तो एक लगातार मूवमेंट हमें अपसाइड की तरफ दिख रही है। ये वाली जो रेड कैंडल दिख रही है, देखिए मार्केट यहाँ तक आई है, इसने अगेन एक हाई लगाया और फिर से नीचे गिर गई, अगेन एक हाई और फिर से मार्केट नीचे। तो क्या हो रहा है, एक ये वाला स्विंग गया, ये वाला भी स्विंग गया और अभी इस वाले स्विंग की बारी है और आज मार्केट ने इस स्विंग को ब्रेक कर दिया ऊपर की तरफ। अगर हम इसको कैंडल वाइज देखते हैं तो देखिए ये जो ग्रीन वाली कैंडल अपनी फॉर्म हुई थी, हमने इसका हाई मार्क कर लिया। हाई मार्क करने के पीछे का रीज़न है क्योंकि जो वॉल्यूम्स बन रहे हैं, वॉल्यूम्स के थ्रू हमें ये समझ में आ रहा है कि ये ग्रीन वाली कैंडल कहीं ना कहीं अपना एक इंपॉर्टेंस रख रही है इस जगह पर। कैसे, देखिए कि अगर ये ग्रीन वाली कैंडल फॉर्म हुई है तो यहाँ पर वॉल्यूम्स अप साइड की तरफ जा रही हैं और इसके पहले वॉल्यूम्स हमारी गिर रही थी और गिरते गिरते वॉल्यूम्स हमारी अप साइड की तरफ चली गई। अब इस ग्रीन वाली कैंडल के बाहर मार्केट ने निकलने की कोशिश की, मतलब कि अप साइड की तरफ, देख रहे हैं ना, एक ओपनिंग अप साइड की तरफ हुई, गैप अप ओपनिंग दिखाई, प्राइस सीधे ऊपर गया और नीचे गिर गया, वॉल्यूम्स नहीं आई। इसके अगले दिन क्या हुआ कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए डेली टाइम फ्रेम पर, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, बट वापस से प्राइस हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल के ऊपर नहीं निकला। उसके अगले दिन ग्यारह को भी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए और प्राइस हमारी फिर से इस वाली रेंज के ऊपर नहीं निकला और नेक्स्ट डे फिर वॉल्यूम्स के डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट हो गए। ब्रेकआउट होने के बाद में अगेन देखिए इसी ग्रीन वाली कैंडल के लो पर प्राइस ने एक स्विंग फॉर्म किया। हम इसका जस्ट लो मार्क करेंगे एंड इस जगह पर प्राइस ने एक स्विंग लगा दिया। और अब हुआ क्या है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में कि इस ग्रीन वाली कैंडल के अंदर देखिए कितने दिन से मार्केट नहीं आई है, यहाँ से गिर रही है लगातार नीचे की तरफ। एंड यहाँ पर वॉल्यूम्स के साथ आप देखोगे कि वॉल्यूम्स ने भी अपने ब्रेकआउट दिखाए और प्राइस ने सीधे सीधे अप साइड की तरफ जाकर के क्लोजिंग कर दी, मतलब कि इस ग्रीन वाली कैंडल की रेंज के अंदर क्लोजिंग कर दी। और जो पॉइंट्स अभी हमने बताया कि प्राइस कॉन्टिन्यूसली अपने स्विंग्स को ब्रेक कर रहा है, सो यहाँ पर स्विंग्स के भी ब्रेकआउट हो रहे हैं, जैसे कि ये वाली कैंडल स्विंग्स भी जा रहे हैं और हमारी जो इंपॉर्टेंट कैंडल है इसके अंदर मार्केट आ भी रही है, ट्रेड कर रही है वॉल्यूम्स के साथ में। और आज क्या हुआ है, आज के सेशन में मार्केट ने हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल के हाई के ऊपर भी जाकर के ब्रेकआउट दिखा दिया। तो अभी समझ में आ रहा है ना, एक कैंडल को कैसे हम लोग अपनी मास्टर कैंडल बना करके उसके थ्रू रीडिंग जब करते हैं बहुत सारी चीज़ें आसान हो जाती हैं। कैंडल से कैंडल को कनेक्ट करने में आपके डायरेक्शंस क्लियर हो जाते हैं। जब इन सिस्टम्स को आप कॉन्टिन्यूसली प्रैक्टिस में लाते हो, उसके ऊपर लगातार अभ्यास करते रहते हो, तो बहुत हेल्प आपको इससे मिलने लगती है प्राइस एक्शंस को रीड करने में। हम लोग सिर्फ ट्रेंड लाइन लगा के, इंडिकेटर्स लगा करके, कोई भी बटरफ्लाई लगा के, फ्लैग लगा करके काम करो। ये सारे पैटर्न्स जो भी है मार्केट क्लोज हो जाने के बाद में बहुत अच्छे लगते हैं और बहुत आराम से दिख भी जाते हैं। ऐसा भी लगता है कि यहाँ पर हमने एंट्री ली होती, यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाया होता और यहाँ पर अपना टारगेट बुक करके निकल गए होते। चलो कल हम यही काम करेंगे। जैसे आप लाइव मार्केट में काम करने जाते हो सिवाय लॉस के कुछ होता नहीं है, बहुत कम ही है कि आप उसके अंदर प्रॉफिट करोगे। ये पैटर्न्स वगैरह जितनी भी हो गए इंडिकेटर, ये सब लैगिंग होते हैं जितना अभी तक हम समझ पाए हैं। कप एंड हैंडल है, ये है, वो है, सब बहुत बहुत अच्छा लगता है क्योंकि इसके ऊपर हमने खुद अभ्यास किया हुआ है, प्रैक्टिस की है, हमें हमारा कुछ बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा नहीं है। फिर हमने कैंडल्स को रीड करना स्टार्ट किया, इसको समझा, इसको पढ़ा, इसको सीखा। काफ़ी ज़्यादा हेल्प हमें इन रीडिंग से देखने को मिलती है। अब हमें ये मालूम है कि इस कैंडल के बाहर अगर प्राइस गया है तो आप देखिए कि इस वाली कैंडल के बाहर, मतलब कि ग्रीन वाली कैंडल के बाहर प्राइस जब लास्ट टाइम हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल के बाहर जब मार्केट गई थी तो इसने रिजेक्शंस कहाँ से लिए थे, 108.70 इस जगह से। अब ये मेरे लिए एक रेजिस्टेंस का पॉइंट है, यानी कि मार्केट अगर 108.70 पर जाती है तो चांसेस आर वेरी हाई कि प्राइस इस जगह से एक रिजेक्शन आपको दिखा दे, और अगर ब्रेकआउट हुआ तो एक से डेढ़ परसेंट का मूवमेंट आपको अपसाइड की तरफ मिल जाएगा। अब ये चीज़ आपको कोई इंडिकेटर नहीं बताएगा, कोई इंडिकेटर नहीं बता सकता। सिर्फ आप देखो, समझो, आंखें खोलो और प्राइस को समझने की कोशिश करो कि कहाँ कहाँ से कितने पे रिजेक्शन आ रहा है और प्राइस ने मूवमेंट्स किस तरह की दिखाई। ये तो ओवरऑल एक मूवमेंट हो गया। एंड यहाँ पर जो हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया, इसके लिए हम लोग अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। ओके, ट्रेड बुक ओपन कर ली है एंड यहाँ से अपनी ऑर्डर बुक देख लेते हैं। ऑर्डर बुक में आप देखिए सिक्स थाउजेंड क्वान्टिटीज़ का ऑर्डर हमने एग्जीक्यूट किया है एंड जो प्राइस हमने लगाया है one zero seven point three five, यहाँ पर अपनी एंट्री ली है one zero seven point three five. And stop loss जो हमने इसके अंदर कंसिडर किया है अपना, ये जो कैंडल आप देख रहे हो ग्रीन रेड वाली कैंडल, एग्जैक्ट प्राइस हम देखें तो one zero six point eighty five, one zero six point eighty five ये हमारा एंट्री का पॉइंट है। और जो कैंडल आप अपसाइड की तरफ देख रहे थे, जो सबसे लेटेस्ट स्विंग लगा था आपका ये वाला, हालांकि प्राइस तो ब्रेक होगा क्योंकि बहुत छोटा टारगेट है, प्राइस उसको ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकलेगा और मिनिमम जो मूवमेंट हम इसका मान करके चल रहे हैं एक सौ दस रुपये कि एक सौ दस के आसपास से मूवमेंट आपको दिखा सकता है, लेकिन पूरा एक सौ दस नहीं, हम लोग एक सौ नौ या एक सौ नौ पचास कुछ यहाँ तक देखेंगे। अगर हमें प्राइस मिलता है तो हम लेकर के बाहर निकल जाएंगे चुपचाप, है ना। तो ये ओवरऑल आज के हमारे एनालिसिस है। एंट्री हम लोगों ने देख ली है कि प्राइस ने मॉर्निंग में जिस तरह के अपने मूवमेंट्स दिखाए थे, जो स्विंग्स लगे थे, एक रेड कैंडल, ये स्विंग प्राइस देखिए इस जगह पर अपना रुक रहा था बार बार, वही पॉइंट है एक सौ सात रुपये पैंतीस पैसे, उसके पास में ही सारे मूवमेंट्स हो रहे थे। एक ब्रेकआउट आया वॉल्यूम के साथ में, रीट्रेसमेंट पर हमने अपनी एंट्री ली और प्राइस सीधे अपसाइड की तरफ। डेली टाइम फ्रेम रीडिंग के अकॉर्डिंग तो ये स्ट्रॉन्ग है ही। दूसरी चीज़ याद होगा, अभी थोड़े दिन पहले हमने आपको एक स्क्रीनर के बारे में बताया था, an increase in open interest along with the increase in price, कि इस फिल्टर का यूज़ हम लोग करते हैं स्टॉक सिलेक्ट करने के लिए। यहीं पर हमारे पास हिंद कॉपर आया। हिंद कॉपर के अंदर हम लोग सिर्फ और सिर्फ बाइंग करेंगे क्योंकि ये स्टॉक इसके अंदर ओपन इंटरेस्ट भी इंक्रीज हो रहा है और प्राइस भी इंक्रीज हो रहा है, तो सिंपल सी चीज़ हम लोग इसके अंदर बाइंग ही देखते हैं। तो स्टॉक सिलेक्शन भी हमने आपको आज का बता दिया कि आज का स्टॉक हमने कहाँ से सिलेक्ट किया है एंड पोजीशंस यहाँ पर जो अपना प्रॉफिट चल रहा है सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड के अराउंड का अपना प्रॉफिट, उसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, six thousand, five thousand seven hundred हो गया। चलिए, तो फाइव थाउजेंड के अराउंड हम लोग प्रॉफिट में बने हुए हैं और एग्जैक्ट जो टारगेट है वो हमने आपको बता दिया one zero nine five, one zero nine तक भी आता ना तो अपना प्रॉफिट बहुत अच्छा हो जाएगा। फिलहाल हम वेट करेंगे वन जीरो नाइन का। सो इसके अंदर कोई मूवमेंट होती है या हम इसके अंदर कुछ एक्शन लेते हैं तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। अब ये वाली जो वॉल्यूम आई है दो बजकर दस मिनट, जब तक प्राइस इस रेंज के ऊपर सस्टेन नहीं होगा मार्केट अप में जाने की नहीं है, ये नहीं जाएगी। इसलिए इस तरह की कैंडल्स को वॉल्यूम को स्टॉपिंग वॉल्यूम बोला जाता है कि यहाँ से हो सकता है प्राइस का ये हाई ही बन जाए और मार्केट इसके नीचे ही क्लोज हो। हमारा जो एग्जैक्ट टारगेट पॉइंट था one zero nine point five zero, वैसे तो एक सौ दस था, पचास पे थोड़ा सा बफर रख करके हमने one zero nine point five zero तक कर दिया था। तो हालांकि प्रॉफिट के पास तक पहुंचा और इस वक्त का जो अपना ट्रेड है नाइन थाउजेंड, अभी इलेवन थाउजेंड तक था, टेन थाउजेंड कुछ रुपीज़, नाइन थाउजेंड चल रहा है। अब एक काम करते हैं कि यहाँ से प्राइस जैसे ही हाई के पास में ट्रेवल करता हुआ हमको दिखेगा तो फिर यहाँ से हम एग्जिट मारेंगे। दूसरी चीज़, स्टॉक सेलेक्ट हमने किस तरह से किया ये हमने आपको बता ही दिया है। और एक कन्फ्यूज़न थी जो कि इसको चलो हम रिफ़्रेश कर लेते हैं। रिफ्रेश, ओके, ये क्या है, increase in open interest along with the increase in price. अब यहाँ से हम इंक्रीज इन ओआई को, इंक्रीज इन ओआई, अब देखिए क्या हुआ है, क्योंकि जब मॉर्निंग में हम लोगों ने इसको सर्च किया था, स्कैन किया था, तो हमारे पास जो स्टॉक आया था वो हिंदुस्तान कॉपर था। अभी जब हम इसको सर्च करें तो देखिए हमारे पास जो लिस्ट है वो चेंज हुई है। अब हिंदुस्तान कॉपर कहीं और है और इस वक्त जो चल रहा है वो बजाज फाइनेंस और पीएफसी आ गया है। देखने वाली बात सिर्फ यही है कि हिंदुस्तान कॉपर जहां सेकंड पोजीशन पर था वहां से रिजेक्ट होकर के अभी सीधे उसके नीचे वाली पोजीशन पर आ चुका है। बार बार दिन में कई बार जब हम इसको स्कैन करेंगे तो हो सकता है स्टॉक आपको अप और डाउन के मूवमेंट्स करते हुए दिखाई पड़े, इसलिए ज़्यादा नहीं करना है। मॉर्निंग में आप सवा नौ, साढ़े नौ, पौने दस तक एक बार स्कैन कर लो, जो स्टॉक आ गया उसको सिलेक्ट कर लो, ट्रेड करो। डायरेक्शन क्लियर ही है, आपको बाइंग करनी है, सेलिंग करनी है, तो इसलिए इस पर कंफ्यूज मत हो कि ये तो ओपन इंटरेस्ट है, ये चेंज होता रहता है, या प्राइस ऊपर नीचे हो जाएगा, ये स्टॉक ऊपर नीचे हो जाएगा, क्या मतलब है उससे हमको। इस वीडियो में भी हमने आपसे बताया था कि जब स्कैन, स्कैन आप करोगे तो दस बजे के पहले पहले, मतलब ये मैक्सिमम टाइम हम आपको बता रहे हैं, नाइन फोर्टी फाइव तक एक बार आप स्कैन कर लो इसको। जो भी स्टॉक आएगा टॉप फाइव फोर थ्री जो भी स्टॉक है आपके पास उनको सिलेक्ट करके रख लो अपने पास, फिर लेवल स्टॉक करो, ट्रेड एग्जीक्यूट करो। इतना सही काम करना है। और दिन में आप सोचो कि अरे ये तो चेंज हो जाएगा, दूसरी बार आप करो फिर वो चेंज मिलेगा, तीसरी बार करोगे फिर हो सकता है स्टॉक वहीं रहे, उसके बाद में करो फिर वो चेंज हो जाए, ऐसे फिर ये कन्फ्यूज़न बनी रहेगी। तो एक चीज़ मॉर्निंग में एक बार स्कैन करना, पूरे दिन उन्हीं स्टॉक्स को देखना, बाद में हम यहाँ से इस विंडो को ही <laughs> ऑफ कर देते हैं। वॉल्यूम्स के ठीक ठाक ब्रेकआउट भी हो रहे हैं, अच्छा है। आप इस तरह से स्टॉक्स को सिलेक्ट करके काम करोगे ना तो दो काम आपके हो जाएंगे। पहले तो स्टॉक सिलेक्शन ईजी हो जाएगा, सेकंड आपका ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन स्टॉक सिलेक्शन में इनबिल्ट रहेगा। चेंज इन ओपन इंटरेस्ट और चेंज इन ओआई, ओआई भी चेंज हो रही है और प्राइस भी आपका जो डाटा है वो भी अप साइड में है।
इससे क्लियर हो जाता है कि हमें बाइंग करनी है। अभी तो फ़िलहाल प्रॉफिट्स कम हो गए हैं, दस हज़ार के आसपास थे, अभी सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड पर आ गए। बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया और टाइम काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। पाँच बजकर तीन बजकर बीस मिनट पर ये कैंडल हमारी कंप्लीट हो जाएगी। तो पोजीशन से एक बार चेक कर लेते हैं। Order book, order book fully executed, लीजिए सिक्स थाउजेंड क्वान्टिटीज हमारी निकल चुकी हैं। एंड पोजीशन बुक में आठ हज़ार छः सौ रुपये का प्रॉफिट है। ये ध्यान नहीं दिया हमने। स्टॉप लॉस ऑर्डर भी कैंसिल नहीं हो चुका है एंड सारी क्वान्टिटीज अपनी निकल गई। उसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। And okay, position book eight eight thousand six hundred, eight thousand six hundred and twelve, twelve rupees का प्रॉफिट है। एग्जिट करने का बिल्कुल ध्यान से ही उतर गया आज। एग्जिट्स हम लोगों ने की जो हुई है अपनी one zero eight point seventy nine. Thanks and I hope कि वीडियो आपको समझ में आया होगा। और स्टॉक सिलेक्शन के मेथड्स को लेकर के जो कन्फ्यूज़न थी कि स्कैन कब करना है या स्कैन जब करते हो तो स्टॉक्स आगे पीछे हो जा रहे हैं, तो वो कन्फ्यूज़न भी दूर हो गई होगी। एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। आप लोग TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। So thanks and we will meet again.